तो आओ यार शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी।
So hey guys, welcome back to my channel. और आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ फिफ्थ सेमेस्टर के क्वेश्चन पेपर के बारे में, जो कि है MJPRU के स्टूडेंट के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल। तो भाई लोग, उससे पहले मैं आप लोगों को ये बता दूँ कि आज से मैं गेमिंग की भी वीडियोस अपलोड करूँगा, ठीक है। अगर आप लोगों में से कोई भी बंदा गेम खेलता हो तो भाई लोग अच्छी बात है, comment करके बता देना उस वीडियो में, ठीक है। तो मैं गेम खेलूँगा पा वो फ्री फायर, तो वो सब छोड़ो, सबसे पहले बात कर लेते हैं जो सामने क्वेश्चन पेपर दिख रहा है, पावर सिस्टम। तो सबसे पहले स्क्रीनशॉट ले लो, अच्छा खासा पेपर है, मतलब ऐसा नहीं है कि इजी आया था, नॉर्मल आया था। हर पे फिफ्थ सेमेस्टर में इंस्ट्रूमेंटेशन के अलावा सब पेपर मीडियम ही आए थे। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कर लोगे तो भाई आराम से आप लोगों का अच्छा जाएगा हर एक पेपर। तो चलो जल्दी से देख लेते हैं, स्क्रीनशॉट ले लो। पावर सिस्टम उतना भी कठिन सब्जेक्ट नहीं है, आप लोग स्क्रीनशॉट लेते जाना, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया, चलो ठीक है, हम नीचे चलते हैं और इसका भी ले लो जल्दी से, वीडियो पॉज करके लेते जाओ। ओके, लाइट चली गई यहाँ पे, चलो कोई ना। और नीचे किया जाए तो फिर ये देख लो, ये भी ले लो भाई लोग, जल्दी से स्क्रीनशॉट लेते जाओ। और ये लास्ट है, ले लिया। हम्म, चलो बहुत अच्छी बात है। I hope video की क्वालिटी इस बार सही होगी, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर कौन सा है, इंस्ट्रूमेंटेशन। सच कहो इंस्ट्रूमेंटेशन बहुत ज़्यादा आसान टॉप सब्जेक्ट है, मजाक नहीं, सच कह रहा हूँ। अगर आप लोगों को इसमें मार्क्स गेन करने हैं तो ज़्यादातर लिखो, हर एक क्वेश्चन का आंसर ज़्यादातर मतलब पेज भर देना, ठीक है। और एक और चीज़ मैं आप, आप लोगों को बता देता हूँ कि जो हम लोगों का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर था उसी से ये जो पेपर बना है वैसा ही पेपर बना है, मतलब ज़्यादातर क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से आए थे। तो भाई लोग अगर आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करके जाओगे तो हो सकता है आप लोगों के मार्क्स ज़्यादा आए, ठीक है। चलो नेक्स्ट पेज देख लो, बहुत ही आसान सब्जेक्ट है, बहुत ही आसानी से आप लोग मार्क्स गेन कर सकते हो, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं, ये नहीं, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। और चलो नेक्स्ट पेज देख लो, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेते जाओ, बहुत आसान, बहुत आसानी से आप लोग गेन कर लोगे मार्क्स, ठीक है। और ये है लास्ट, ले लिया स्क्रीनशॉट, I hope आप लोगों ने ले लिया होगा, है ना। वीडियो पॉज कर लेना अगर नहीं लिया है, लेकिन इसमें आराम से आप गेन कर सकते हो। अब ये क्या है, power electronics. Okay, so power system सबसे पहले हम लोगों ने देखा था, है ना। तो पावर सिस्टम और पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में बेसिकली ये डिफरेंस है कि पावर सिस्टम को आप लोग नॉर्मल रखना, मतलब मैं कहने का मतलब कि पावर सिस्टम को आप लोग करते जाना, लेकिन पावर इलेक्ट्रॉनिक्स पे थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दे देना। मैं मेन कहने का मतलब ये है पावर सिस्टम से कठिन है पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, तो हल्का सा ध्यान देते जाना। और मैं नीचे करता जा रहा हूँ, I hope आप लोग स्क्रीनशॉट लेते जा रहे होगे, ठीक है। अगर नहीं ले रहे हो तो भाई लोग ऑफकोर्स यार पॉज करके ले ही लोगे, ठीक है। ले लिया स्क्रीनशॉट। तो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स हल्के से कठिन है पावर सिस्टम से, ठीक है। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट, नेक्स्ट कौन सा वो पेपर है तो को अभी देखा जाए, उससे पहले कैटेगराइज किया जाए तो देखो अभी तक क्या हो गया है। सबसे पहले आया था पावर सिस्टम, फिर इंस्ट्रूमेंटेशन और फिर पावर इलेक्ट्रॉनिक्स। तो अभी तक कैटेगराइज किया जाए तो पहले नंबर पे आ जाएगा कठिन में पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, फिर पावर सिस्टम, फिर इंस्ट्रूमेंटेशन। ओह माइक्रो प्रोसेसर। अब ध्यान से सुनो, माइक्रो जो प्रोसेसर है, अगर आप लोगों को इस सब्जेक्ट को समझना है, माइक्रो प्रोसेसर सब्जेक्ट को अगर आप लोगों को समझना है तो एक चैनल है लास्ट मोमेंट ट्यूशन, ठीक है, उसकी एक प्लेलिस्ट है माइक्रो प्रोसेसर 8085 की, ठीक है, वो देख लो, वो आपको माइक्रो प्रोसेसर के बारे में समझा देगा, मजाक नहीं, सच कह रहा हूँ। और इसमें कुछ प्रोग्रामिंग भी होगी, जैसे कि इसमें क्या देगा कि write and program, write A L P, A L P कह देगा, देख लेना भी आप लोगों को क्वेश्चन पेपर में दिखाई देगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, देखो सेकंड का सेकंड पार्ट है, देखो राइट एंड ए एल पी, ठीक है। तो अगर आप लोगों को ये प्रोग्रामिंग वाले जो भी क्वेश्चन अगर आप लोगों को उसको समझना है तो उसके लिए है इंजीनियरिंग फंडा, ठीक है। माइक्रो प्रोसेसर की थ्योरी, उसके कितने वो क्या कहते हैं यार, भूल गया, माइक्रो प्रोसेसर में एक वो था, भूल गया यार, खैर छोड़ो। हम्म, तो फिर मतलब पूरा माइक्रो प्रोसेसर की अगर थ्योरी समझनी है तो भाई लोग आप लोगों को क्या चाहिए, लास्ट मोमेंट ट्यूशन है, वो बहुत सही है, उससे आप लोग थ्योरी समझ सकते हैं। और इंजीनियरिंग फंडा से आप लोग क्या समझ सकते हो, ये प्रोग्रामिंग, ठीक है भाई लोग। हम्म, अब बात करते हैं कंट्रोल सिस्टम। अच्छा तो मैं ये बता दूं, कंट्रोल सिस्टम पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के बराबर ही समझ लो, या फिर पावर इलेक्ट्रॉनिक्स से हल्का सा कठिन समझ लो। और हाँ, माइक्रो प्रोसेसर पे ध्यान देना, माइक्रो प्रोसेसर और भी कठिन है, सबसे पहले नंबर पे वो आ जाता है, जल्दी लोगों को समझ में नहीं आता है। अब कंट्रोल सिस्टम का स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आपको लोगों को कैटेगराइज करके बता दूंगा कि कौन सा सबसे नंबर वन पे आ जाएगा, फिर सेकंड, फिर थर्ड, उसी हिसाब से आप लोग अपनी तैयारी करना, ठीक है। अब ये भी देख लो लास्ट वाला नहीं, लास्ट पेज नहीं है। इसके जो न्यूमेरिकल है वो आ, आप लोग प्रैक्टिस कर लेना, इतना भी कठिन नहीं है, लेकिन आप लोगों को आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। आसान सब्जेक्ट है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन उतना भी नहीं है। लेकिन हाँ, एक और बात मैं आप लोगों को बता दूँ कि थ्योरी में तो आप लोग मार्क्स ले आओगे कंट्रोल सिस्टम के, लेकिन थोड़ा प्रैक्टिकल थोड़ा गलत ना चला जाए, क्योंकि हम लोगों का हम लोगों को इंटरनल बहुत कम मार्क्स मिले थे, तो आप लोग समझ गए होगे मैं क्या कहना चाहता हूँ, तो देख लेना, ठीक है। अब कैटेगराइज किया जाए तो सबसे नंबर वन पे है कठिन में माइक्रो प्रोसेसर, सेकेंड नंबर पे आप लोग मान लो कंट्रोल सिस्टम। क्यों? क्योंकि उसके इंटरनल में थोड़ा नहीं मिल पाते मार्क्स, और सब कुछ मतलब समझ लो न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल। तो सबसे नंबर वन पे हो जाएगा माइक्रो प्रोसेसर, सेकंड नंबर पे हो जाएगा कंट्रोल सिस्टम, थर्ड नंबर पे हो जाएगा पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, फोर्थ नंबर पे हो जाएगा पावर सिस्टम, और सबसे आसान क्या, इंस्ट्रूमेंटेशन। समझ गए भाई लोग? हाँ समझ ही गए होगे। तो यार देखो उतना भी कठिन नहीं है, ठीक है, लेकिन तैयारी कर लेना, आराम से हो जाएगा। अब आप लोगों को अगर एक चीज़ बताऊं तो हम लोगों को कंट्रोल में इंटरनल मैं बता ही देता हूँ तब भी, कुछ लोगों को दस मार्क्स मिले हैं, कुछ लोगों को बीस मार्क्स मिले और कुछ लोगों को उन्नीस, यानी मेरे को उन्नीस मार्क्स मिले <laughs> कुछ लोगों को पंद्रह सत्रह ऐसे मार्क्स मिले, ठीक है। तो फिर सोच समझ के, मतलब कंट्रोल का पेपर इसी वजह से कठिन हो जाता है क्योंकि इंटरनल उसमें सही नहीं मिला था, लेकिन हाँ आसान सब्जेक्ट, मतलब समझने वाला सब्जेक्ट है, मार्क्स आप लोग गेन कर सकते हो, थ्योरी में गेन कर लो तो फिर आराम से अच्छे खासे परसेंटेज बन जाएंगे। तो भाई लोग इस वीडियो में तो बस इतना ही। और कुछ बंदे कहते हैं कि भैया थर्ड सेमेस्टर के भी क्वेश्चन पेपर अपलोड कर दो, एक बंदे का comment आया था, तो भाई जितने भी पेपर होते मैं अपलोड कर देता हूँ, ठीक है, और जो नहीं होते वो यार वो मैं नहीं अपलोड कर पाता, तो उसके पेपर नहीं है, अगर कहीं से मिलेगा तो मैं अपलोड ज़रूर कर दूँगा। सो भाई लोग इस वीडियो में बस इतना ही। होपफुली यार आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। बाय।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।